आप सभी इस वक्त बात करेंगे दोस्तों यहाँ पर रिलैक्सो फुटवेयर के बारे में, इस कंपनी के क्वार्टर वन के रिजल्ट कब और कैसे आएंगे और साथ साथ दोस्तों जो म्यूचुअल फंड ने स्टेक बढ़ाया है उसे रिलेटेड डिस्कस करेंगे। अभी देखिए कोई भी बड़ा निवेशक दोस्तों इसमें एंट्री लेता है तो इसका मतलब क्या है उसको आप समझिए। बोले तो कंपनी का जो अगला परफॉर्मेंस है वो कैसे रहेगा और रिलैक्सो फुटवेयर ये स्टॉक कितना ज़बरदस्त नेक्स्ट टारगेट दिखा सकता है वो डिस्कस करेंगे। अब देखिए रिलैक्सो फुटवेयर की बात करें दोस्तों तो पिछले एक महीने से पिछले एक महीने से दोस्तों स्टॉक में कोई भी इंप्रूवमेंट नहीं है, आप सभी जानते हैं। और जिनके पास भी शेयर हो, खास कर कर बताना भी चाहूँगा, खुद मेरे पास भी अवेलेबल है, इसलिए कह रहा हूँ कि मैं भी ऑब्जर्व कर रहा हूँ पिछले एक महीने से इसने कोई बड़ा मोमेंटम नहीं दिखाया है। आप ज़रूर देख भी सकते हो और यहाँ पर हम डिस्कस भी करेंगे सभी पॉइंट के ऊपर। अभी यहाँ पर रिलैक्सो फुटवेयर का देखिए एक महीने का चार्ट पैटर्न आपको नजर आएगा दोस्तों। यहाँ पर गिरावट ही एक महीने के चार्ट पैटर्न ने यहाँ पर दिखा दिया है कि स्टॉक डेढ़ परसेंट से डाउन ही चल रहा है। बोल तो यहाँ पर देखिए ग्यारह सौ सत्तर रुपये के बीच में ये स्टॉक यहाँ पर ट्रेड कर रहा है और यहाँ पर आप कहूँगा ग्यारह सौ और ग्यारह सौ सत्तर यहाँ पर इसका जैसे कि एक महीने का चार्ट पैटर्न का परफॉर्मेंस है, आप यहाँ पर खुद देखकर भी समझ सकते हैं। अभी यहाँ पर हम जैसे दोस्तों एक साल की बात करें था, इस कंपनी ने बहुत ही बड़ा शानदार परफॉर्मेंस दिखाया अपने रिटर्न में। आप खुद देख लेना पाँच सौ पचास रुपये पर शेयर पर मिले हैं। ये क्वालिटी और ज़बरदस्त जो इंप्रूवमेंट है स्टॉक की वो ऑब्जर्व करने के बाद समझ में आ जाएगा। आप खाली दो चार चीज़ें देखेंगे, निवेश करेंगे दोस्तों तो कोई फ़ायदा नहीं मिलेगा। आप यहाँ पर ज़रूर चीज़ें समझिए कि यहाँ पर म्यूचुअल फंड क्यों खरीदारी कर रहे हैं, इसके रिजल्ट कैसे आने वाले हैं, तब तो आपको फ़ायदा होगा दोस्तों। पिछली बार भी देखा आपने, तब नाइन्टी परसेंट के करीब की डिलीवरी उठाई गई थी, उसके बाद में स्टॉक ने बीस पच्चीस परसेंट का रिटर्न दे दिया था। और अभी भी कहूँगा आगे ज़बरदस्त इसमें इंप्रूवमेंट हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं और ये स्टॉक परफॉर्म करेगा भी दोस्तों। अब जैसे यहाँ पर मैं आपको बताना चाहूँगा स्टॉक का जो लॉन्ग टर्म का परफॉर्मेंस है, आप खुद देखिए इसने लॉन्ग टर्म में काफ़ी अच्छी तरीके से यहाँ पर पाँच सालों में आपको देखना है दोस्तों चार सौ परसेंट के करीब का रिटर्न प्रोवाइड किया है। कंपनी ज़रूर आप कहूँगा परफॉर्मेंस वाली है और इसका बिजनेस भी क्वालिटी वाला है, ये आपको यहाँ पर समझ में आना चाहिए। देखिए जो बिजनेस चलेंगे वही आपको कमाई करके देंगे, दूसरे जो बिजनेस चलते नहीं ना चर्चे में दोस्तों, जैसे कि मार्केट में उनकी वैल्यू होनी चाहिए। कुछ किसी शेयर में देखिए कोई निवेशक इन्वेस्ट कर रहा है बोलकर खरीदना, या यहाँ पर उस कंपनी की डिटेल हमको पता भी नहीं है, डायरेक्टली खरीदना, ये सबसे खराब बात है, क्योंकि हमें समझ में नहीं आ रहा है तो हम निवेश क्यों करें। तो इसलिए कह रहा हूँ कि रिलैक्स फुटवेयर का बिजनेस हम जानते हैं, यूज़ करते हैं, सभी चीज़ें मालूम है, तो अच्छी बात है। अभी यहाँ पर आप खुद देखिए इस स्टॉक ने पिछला पूरा डाटा देखेंगे हम यहाँ पर, देखिए इसका यहाँ पर आपको नज़र भी आएगा एक महीने का परफॉर्मेंस यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं। यहाँ पर आप देखिए पाँच सालों का भी देखने को मिलेगा, दो साल का, दस साल का भी देखिए। कंपनी ऐसा नहीं दोस्तों कि अभी परफॉर्म कर रही है, पहले परफॉर्म नहीं करती थी।
कंपनी ने जब से लिस्टिंग की दोस्तों तब से ही यहाँ पर एक कंपनी रिटर्न भर भर कर निवेशक को कमा दे रही है, क्योंकि इसका बिजनेस यहाँ पर क्वालिटी वाला है। अब यहाँ पर हम आज के वॉल्यूम की बात करें 23 जुलाई की दोस्तों, तो यहाँ पर हमें 40% के करीब का वॉल्यूम देखने को मिलेगा और करीब देख सकते हैं यहाँ पर चालीस हज़ार के करीब दोस्तों यहाँ पर क्वांटिटी खरीदी गई है। अच्छी बात है। आप बोलेंगे सर यहाँ पर तो वॉल्यूम कम देखने को मिल रहा है, जो क्वांटिटी है बहुत कम है, बट दोस्तों कहूँगा इसके नंबर ऑफ शेयर का जो यहाँ पर मार्केट में वॉल्यूम है वो कम है, इसलिए ऐसा देखने को मिल जाता है। अब यहाँ पर हम शेयर होल्डिंग पैटर्न पर फोकस करें तो आपको बताना चाहूँगा, देखिए म्यूचुअल फंड दोस्तों, खास कर कर म्यूचुअल फंड के पास देखिए मार्च महीने में मात्र सेवन परसेंट का स्टेक था और इस बार देखिए zero point three four percent का। बोलते दोस्तों यहाँ पर उन्होंने करोड़ों क्वांटिटी भी खरीदी और करोड़ों रुपए इसमें निवेश भी किए, और वो भी कब देखिए जून महीने में, पिछले महीने में खरीदा है। तो ये बात सबसे अच्छी बात है दोस्तों कि इसमें निवेश म्यूचुअल फंड कर रहे हैं तो म्यूचुअल फंड को डाटा ज़बरदस्त तरीके से मालूम होता है कंपनी का, और कंपनी के अंदर की भी इंफॉर्मेशन बहुत सी इनके पास अवेलेबल होती है। प्रमोटर के पास भी स्टेक बढ़िया है। और देखें यहाँ पर हम दोस्तों तो पब्लिक यहाँ पर नॉन इंस्टीट्यूशन investor जो होते हैं उनके पास भी अच्छा खासा स्टेक है अठारह परसेंट के करीब का। फॉरेन निवेशक देखेंगे तो उनके पास भी देखिए करीब दोस्तों साढ़े तीन परसेंट का स्टेक अवेलेबल है। कोई भी यहाँ पर प्रॉब्लम नहीं है शेयर होल्डिंग पैटर्न में। और क्वालिटी वाली बात यही नजर आ रही है दोस्तों कि इसमें पब्लिक भी और आपको कहूँगा जो यहाँ पर म्यूचुअल फंड है दोस्तों, अब यहाँ पर नॉन इंस्टीट्यूशन investor जो होते हैं उसमें बड़े निवेशक भी आते हैं, अलग अलग इन्वेस्ट करने वाले सभी लोग उसमें इंक्लूड हो जाते हैं, इस बात को याद रखिए। अभी जैसे नेट प्रॉफिट की बात करें दोस्तों, नेट प्रॉफिट देखिए इस कंपनी का 2017 से लेकर 2021 तक की बात करें तो स्टॉक ने कंटिन्यू इंप्रूवमेंट दिखाई है। और नेट प्रॉफिट में देखिए 2017 में दोस्तों यहाँ पर 119 करोड़ का प्रॉफिट था, वो बढ़कर देखिए अभी यहाँ पर 300 करोड़ का हो गया। बोले तो देखिए 2017 से 2021 तक के दो से तीन से चार सालों में कितना ज़बरदस्त इंप्रूवमेंट यहाँ पर रिलैक्सो फुटवेयर ने किया है। ये क्या शो कर रहा है दोस्तों कि कंपनी में क्वालिटी है। और आपको कहूँगा अभी जो आने वाले रिजल्ट है वो शानदार ही रहने वाले हैं। क्यों? क्योंकि देखिए पिछले रिजल्ट में दोस्तों कंपनी का रिजर्व कितना तेज़ी से बढ़ा है, यहाँ पर आप खुद देख सकते हैं। पिछले बार यहाँ पर देख लेना कितना था 1092 करोड़, वो बढ़कर देखिए 1247 करोड़। एक रुपए का कर्जा नहीं कंपनी पर, डे फ्री कंपनी है। और पिछले रिजल्ट देख सकते हैं दोस्तों क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पर कंपनी ने काफ़ी इंप्रूवमेंट सेल्स में भी और नेट प्रॉफिट में करके दिखाई है। काफ़ी अच्छी बात है। और आपको ज़रूर कह रहा हूँ कि सभी चीज़ें देखने के बाद ही आप अंडरस्टैंडिंग कर सकते हैं। 31 जुलाई को दोस्तों यहाँ पर रिलैक्सो फुटवेयर के रिजल्ट आएंगे और रिजल्ट पर आपकी कड़ी नज़र रहनी चाहिए और रिजल्ट अच्छे आने वाले हैं, ये पहले से मैं आपको बता दे रहा हूँ, क्योंकि म्यूचुअल फंड का बढ़ता हुआ स्टेक और आपको कहूँगा थोड़ा बहुत उन्नीस बीस भी कम भी आए तो गिरते हुए मार्केट में खास कर कर इसमें क्वांटिटी उठा लेना ये सबसे गोल्डन अपॉर्चुनिटी रहेगी। सभी चीज़ें बता रहा हूँ दोस्तों, गिरावट के बाद भी और तेज़ी में भी क्या होगा उस पर आपका फोकस रहना चाहिए, कैसे परफॉर्म करना चाहिए, ये सभी चीज़ें मैं आपको यहाँ पर क्लियर कर दे रहा हूँ।
कंपनी का मार्केट कैप देखेंगे तो यहाँ पर ट्वेंटी नाइन थाउजेंड करोड़ का मार्केट कैप है दोस्तों। कैश फ्लो बढ़िया है कंपनी के पास, एक रुपए का कर्जा नहीं है और ईपीएस भी शानदार है। अभी यहाँ पर हम वॉल्यूम भी देखें तो काफ़ी अच्छी तरीके से वॉल्यूम दोस्तों यहाँ पर हमें पिछले महीने में देखने को मिला, उसके बाद में यहाँ पर एक वीक में देखने को मिला और अभी थोड़ा दोस्तों अभी वॉल्यूम कम हो रहा है। वॉल्यूम भी ये प्रेजेंट कर रहा है कि थोड़ा बहुत स्टॉक में करेक्शन भी देखने को मिले तो इसमें आपने खरीदारी करनी चाहिए, इस बात को याद रखना दोस्तों। Thank you so much. I hope मुझे लगता है आप सभी डिटेल्स समझ चुके होंगे। कोई भी डाउट या कोई भी प्रॉब्लम हो तो मुझे कमेंट में पूछना, मैं आपको प्रोवाइड कर दूंगा। Thank you.